Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे T.S. Eliot की poem the hollow men के बारे में। थॉमस स्टर्न एलियट एक American British poet, essayist, publisher, playwright, literary critic और एडिटर थे। इन्हें पोएट्री में मॉडर्निस्ट मूवमेंट के लीडर, द वेस्टलैंड और फोर क्वार्टेट्स जैसे वर्क्स के ऑथर के रूप में जाना जाता है। 1948 में T.S. Eliot को लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ भी मिला। The hollow men, जिसे 1925 में लिखा गया, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद की सिचुएशन से रिलेटेड है। पोएम फाइव पार्ट्स में डिवाइडेड है, जिसमें टोटल 98 लाइंस है, जिसमें कि लास्ट फोर लाइंस उस समय की मोस्ट क्वोटेड लाइंस है। प्रेजेंट पोएम में पोएट ने यूरोपियन कल्चर के ख़त्म होने के अपने डर को दिखाया है कि इंसान के अंदर कुछ नहीं बचा, सभी अपनी लर्निंग्स, कल्चर, अच्छाई को भूलते जा रहे हैं, उनके अंदर कुछ नहीं बचा, सभी अंदर से खाली हैं। और पोएट ने आफ्टर डेथ के बारे में भी बात की है। तो चलिए शुरू करते हैं। पोएम की शुरुआत पोएट दो एपिग्राफ से करते हैं। First quote, Mister Kurtz he dead, ये एक नोवेल हार्ट ऑफ डार्कनेस से लिया गया है, जिसमें कैप्टन कुर्ट्ज जो एक आइवरी ट्रेडर थे और यूरोपियन एनलाइटमेंट के एग्जाम्पल थे, लेकिन फिर वो अपने रास्ते से भटक जाते हैं, उनकी बुद्धि खराब हो जाती है और लास्ट में अकेले खाली होकर मर जाते हैं। Second epigraph, a penny for the old guy, एक ट्रेडिशनल सेइंग है, जिसमें फॉक्स नाम के एक कैथोलिक रिवॉल्यूशनरी ने पार्लियामेंट को उड़ाने की साजिश की थी और 5 नवंबर को पकड़े गए। और इसी दिन को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चे फॉक का पुतला बनाते हैं स्ट्रॉ, स्टिक और ओल्ड क्लोथ से, और 5 तारीख की रात को जलाते हैं। और इसके लिए ही वो स्ट्रेंजर्स से जाकर यही कहते हैं, a penny for the old guy. We are the hollow men. यहाँ पर स्पीकर ये डिक्लेयर करते हैं कि वो भी इन्हीं खाली लोगों में से एक हैं और कहते हैं हम अंदर से बिल्कुल एम्प्टी हैं, यानी हमारे अंदर कोई अच्छाई नहीं बची, हम यूरोपियन सोसाइटी के कल्चर को भूल चुके हैं। We are the stuffed man, और हम लोग भरे हुए हैं, स्टफ्ड हैं। तो कैसे? जैसे किसान पक्षियों को भगाने के लिए पुतला खड़ा करता है, जिसे स्केयर क्रो कहते हैं, जिसके अंदर कोई काम की चीज़ नहीं भरी रहती। Leaning together, head piece filled with the straw, alas. और हम सभी एक दूसरे पर ही आश्रित है, यानी हमारे अंदर कोई पोटेंशियल नहीं बची है और किसी में भी करेज नहीं है, स्पिरिट नहीं है। Head piece filled with straw, यानी दिमाग में सिर्फ बेकार की बातें भरी हैं, मीनिंगलेस कॉन्सेप्ट है। और पोएट कहते हैं अलास, यानी वो इन सब चीज़ से अनहैप्पी है।
इस एटीट्यूड से नाखुश हैं। Our dried voices when we whisper together are quiet and meaningless. यानी अब हमारी आवाज़ में, बातों में कोई चार्म नहीं बचा, कोई काम की मीनिंगफुल बातें करता ही नहीं, सब बेकार की बातों में लगे हैं, कोई सही चीज़ के लिए आवाज़ ही नहीं उठाता, सभी भेड़ चाल में चल रहे हैं और इसलिए ये फुसफुसाहट है। As wind in dry grass or rat's feet over broken glass in our dry cellar. अब पोएट हमारी बातों का कंपैरिजन कर रहे हैं कि हमारी बात इतनी मीनिंगलेस है जैसे सूखी घास पर चलती हवा, या फिर हमारी आवाज़ ठीक वैसी है जब कोई चूहा टूटे हुए ग्लास पर कहीं अंडरग्राउंड रूम में चलता हो, और वो आवाज़ कैसी होती है, यूजलेस और डिस्टर्ब करने वाली। Shape without form, shade without colour, यानी पोएट हॉलो मैन के एटीट्यूड के बारे में बात कर रहे हैं। जो आदमी अंदर से खाली होता है उसकी ना कोई शेप होती है ना कलर होता है, यानी ज़िंदगी में उनके कोई रूल्स कोई प्रिंसिपल नहीं होते, गलत सही जैसा कुछ नहीं होता। Paralysed force gesture without motion, यानी उनके काम में वो एनर्जी नहीं होती, वो स्पिरिचुअली और मोरली पैरालाइज्ड होते हैं और जब वो कुछ करना चाहते हैं तो उनके जेस्चर यूजलेस हैं, यानी उनमें रियल स्ट्रेंथ होती ही नहीं है। Those who have crossed with direct eyes to death's other kingdom, यानी वो लोग जो पहले ही मर चुके हैं, मृत्यु के साम्राज्य में पहुंच गए हैं, वही वे ही एक्टिव हैं और एनर्जेटिक वे ही थे। Remember us if at all, not as lost violent souls. और अगर ये हमें याद करते होंगे, अगर कभी याद भी कर लिया तो ऐसे नहीं कि कोई वायलेंट सोल यानी जिसने कुछ किया हो या आक्रामक हो या जो रास्ता भटक गई हो, ऐसी सोल के रूप में नहीं। As the hollow man, the stuffed man, यानी खाली इंसान की जिसमें कोई मोशन नहीं, जिनका कोई लक्ष्य नहीं, कोई साहस नहीं, और स्टफ्ड मैन यानी इन सब चीज़ों को छोड़ बेकार की चीज़ों से भरे इंसान है। सेकेंड पैरा है, eyes I dare not meet in dreams, in death dream kingdom these do not appear. Poet को अपने सपने में आंखें दिखाई देती हैं। ये आंखें गॉड की जजमेंट की या न्याय को रिप्रेजेंट करती हैं, पर पोएट में इतनी हिम्मत नहीं कि वो उनसे नज़रें मिला सके। डेथ्स ड्रीम किंगडम परहैप्स इसका मतलब स्वर्ग से है, तो वहाँ ये आंखें दिखाई नहीं पड़ती। यहाँ इन लाइन से पोएट का मतलब है कि हॉलो मैन का भगवान से कनेक्शन खत्म हो गया है।
There the eyes are sunlight on a broken column. अब पोएट ये बता रहे हैं कि स्वर्ग में सब कुछ कैसा होगा। वहाँ पर भी आंखें हैं, लेकिन ऐसा लगता है जैसे किसी टूटे कॉलम पर, टूटी जगह पर सूरज की रोशनी, यानी यहाँ पोएट पॉजिटिविटी की बात कर रहे हैं। There is a tree swinging, वहाँ एक पेड़ है झूलता हुआ, एंड वॉइसेस आर, और आवाज़ें ऐसी हैं इन द विंड्स सिंगिंग, जैसे बहती हवा में कोई गा रहा हो। More distant and more solemn than a fading star, और ये सारी चीज़ें किसी डूबते तारे से भी ज़्यादा दूर हैं और अकेली हैं। यानी हम अपने कल्चर से, फेथ से इतने दूर आ गए हैं कि लगता है कि ये चीज़ें कभी एग्जिस्ट ही नहीं करती थी। Let me be no nearer in death's dream kingdom. Poet अब और नज़दीक नहीं जाना चाहते उन आँखों की तरफ जो उन्होंने सपने में डेथ के साम्राज्य में देखी थी। Let me also wear such deliberate disguises. Poet अपने आप को उन आँखों से, न्याय से बचाने बचाना चाहते हैं और इसके लिए वो किसी भी रूप में आने को तैयार हैं, कुछ भी पहनने को तैयार हैं। Rat's coat, crow skin, crossed staves in a field behaving as the wind behaves. यानी पोएट खुद को छिपाने के लिए चूहे और कौवे की स्किन पहनने को भी तैयार हैं, या डंडे जो क्रॉस करके फील्ड में रखे होते हैं और जैसे जैसे हवा चलती है, बहती है, वैसे ही हिलते हैं। रैट्स कोट और क्रो स्किन डिजीज़ और डेथ के सिंबल हैं और ये दिखाते हैं कि होलो मैन का आसपास भी होना खतरनाक है, और इसलिए नहीं कि वो बुरे हैं, लेकिन क्योंकि उनका दुख किसी बीमारी की तरफ फैलता है। उन्होंने खुद तो उन्होंने खुद तो सारे मोरल्स और कल्चर्स भुला दिए, अपनी मीनिंगलेस बातों से वो दूसरों को भी अफेक्ट करते हैं। No nearer, not that final meeting in the twilight kingdom. Speaker अब और नज़दीक नहीं जाना चाहते, ना ही फाइनल मीटिंग में, यानी मृत्यु के समय भी ट्वीलाइट यानी सूर्यास्त के समय जो धुंधला सा प्रकाश होता है, ये अंत समय को रिप्रेजेंट करता है, तो उस समय भी पोएट इन आँखों के नज़दीक नहीं जाना चाहते। थर्ड पैरा है, this is the dead land, this is cactus land. ये धरती, ये देश मरा हुआ है, यहाँ सिर्फ कैक्टस भरे हुए हैं, यानी कि ये लैंड भी डैमेज्ड कल्चर को दिखाता है। इन्वायरमेंट पर भी इनका इफेक्ट है, ये धरती भी इन्हीं की तरह खाली और है। Here the stone images are raised, the supplication of a dead man's hand under the twinkle of a fading star. यहाँ पोएट बताते हैं कि पत्थर के स्टैचूज या मूर्तियाँ बनाई जाती हैं और मरे हुए लोग वहाँ प्रार्थनाएं करते हैं उसी डाइंग स्टार, डूबते हुए तारे की रोशनी में। ये रिप्रेजेंट करता है कि लोगों ने भगवान की पूजा बंद कर दी और किसी गलत भगवान को पूजना शुरू कर दिया है, यानी अब सभी का पतन नज़दीक है।
Is it like this in death's other kingdom? Poet को आश्चर्य होता है कि क्या ऐसा ही मृत्यु के साम्राज्य यानी स्वर्ग या नर्क में भी होता है। वॉकिंग अलोन, अकेले ही चलते हुए, when we are trembling with tenderness, जब हमारे अंदर प्रेम उमड़ रहा हो, कंपन हो, प्रेम से भरे हो। Lips that would kiss form prayers to broken stone, यानी जब अंदर प्रेम हो तो इंस्टीड ऑफ किसिंग समवन वो टूटे पत्थर के स्टैचूज से प्रार्थनाएं करने में लगे हैं। यानी इस पारा से पोएट ये बताते हैं कि हम कल्चर तो भूल ही गए हैं, पैशन भी ख़त्म है, फेथ भी नहीं है, इन सब के साथ ही अब हमारे अंदर के इमोशंस भी ख़त्म हो चुके हैं, भावनाएं मर चुकी हैं। Fourth para, the eyes are not here, there are no eyes here. आंखें यहाँ नहीं हैं, कोई आंखें नहीं हैं, यानी न्याय बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। In this valley of dying stars, in this hollow valley, ये जगह जहाँ तारे मर रहे हैं यानी अच्छे लोगों को दबाया जाता है, ये खोखली घाटी या land. This broken jaw of our lost kingdoms, ये टूटी हुई लहर हमारे खोए हुए साम्राज्य की, यानी कभी ये साम्राज्य मैग्निफिशिएंट था, लोग संस्कृति में विश्वास रखते थे। In this last of meeting places we group together and avoid speech, gathered on this beach of the, of the tumid river. ये आखिरी मीटिंग प्लेस है और हम अंदर से खाली लोग इकट्ठे हुए हैं, ब्लाइंडली बिना कुछ बोले एक साथ इस स्वॉलन नदी के किनारे पर इकट्ठे हुए हैं, यानी अब अंत समय नज़दीक है, हो सकता है यहाँ से स्थिति में सुधार हो। Sightless unless the eyes reappear as the perpetual star. Hollow men अंधे हैं जब तक कि इनकी आंखों की रोशनी वापस नहीं आ जाती, जैसे किसी चिरस्थायी तारे की तरह। Multifoliate rose of death's twilight kingdom, the hope only of empty men, जैसे कि पत्तियों से भरा रोज़ जो मृत्यु के साम्राज्य से बिलोंग करता है और वो गुलाब ही आखिरी होप है इन खाली लोगों की। रोज़ क्रिश्चियनिटी में वर्जिन मैरी का सिंबल है, यानी हम खाली लोगों को मदर मैरी की हेल्प की ज़रूरत है अपनी दृष्टि को वापस पाने के लिए, अपने लक्ष्य, अपने रास्ते को वापस जानने के लिए। फिफ्थ और आखिरी para, here we go round the prickly pear, prickly pear, prickly pear, here we go round the prickly pear at five o'clock in the morning. Hollow men cactus के चारों तरफ डांस कर रहे हैं, नाच रहे हैं। प्रिकली पियर ये वर्ड पोएट ने तीन बार यूज़ किया है और फिर से कहते हैं कि पाँच बजे सुबह कैक्टस के चारों तरफ नाच रहे हैं। इन लाइन से पोएट ये बताना चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी कठिनाइयों से, कांटों से भरी हुई है। Between the idea and the reality, यानी जब कोई विचार आता है और उसे रियलिटी में बदलने से पहले, Between the motion and the act, जब कोई फीलिंग आती है किसी काम के लिए, गति में हम आते हैं लेकिन उस काम को पूरा करने से पहले, फॉल्स द शैडो, एक परछाई आ जाती है, एक परछाई है। For thine is the kingdom, ये साम्राज्य तुम्हारा है। अब ये शैडो सिंबॉलिक है डर की, मृत्यु की। ये बहुत पावरफुल है और किसी भी काम को रोकने और उसमें हस्तक्षेप करने के लायक है। For thine is the kingdom, ये बाइबल का एक कोट है, यानी ऐसा लगता है कि ये किसी और की वॉइस है जिसने पोएम में एंट्री ली है और ये गॉड से कनेक्शन रखता है। Between the conception and the creation, between the emotion and the response falls the shadow. किसी कॉन्सेप्ट या आइडिया और उसे क्रिएट, एक आकार देने, रियल बनाने के बीच, किसी भावना और उस इमोशन के रिएक्शन, प्रतिक्रिया के बीच एक परछाई आ जाती है। लाइफ इज़ वेरी लॉन्ग, वही दूसरा इंसान जिसने अभी एंट्री ली कहता है कि ये ज़िंदगी बहुत लंबी है। Between the desire and the spasm, किसी इच्छा और उसे पूरी करने की लहर के बीच। Between the potency and the existence, यानी किसी चीज़ को बनाने की शक्ति और उसे अस्तित्व में लाने के बीच। Between the essence and the descent, यानी किसी आइडियल और फिर उस आइडियल से डिसअपॉइंटिंग रियलिटी में आने के बीच, यानी जब कोई खुशबू रहती है और फिर उसके उतरने से पहले फॉल्स शैडो, एक परछाई आ जाती है। For thine is the kingdom, ये साम्राज्य तुम्हारा है, वही अनदेखी शक्ति कह रही है। लेकिन अब यही बात जब पोएट या स्पीकर नहीं कह पा रहे हैं, जब वो कोशिश करते हैं तो पैसेज बिगड़ जाता है। For thine is, life is, for thine is the, कुछ है जो स्पीकर को रोक रहा है और ये शायद वही शैडो है जो किसी भी काम को रोकने या प्रॉपरली फंक्शन करने से प्रिवेंट कर सकती है। This is the way the world ends, poet तीन बार कहते हैं। पोएम को ख़त्म करते हुए पोएट यही इमेजिन कर रहे हैं कि ये संसार भी ख़त्म हो रहा है। चूँकि शैडो किसी भी काम को कंप्लीट होने से रोक रही है तो ये दुनिया संभल नहीं पा रही और ये सब सिर्फ भगवान ही ठीक कर सकते हैं। लेकिन भगवान के साथ उन्होंने ऐसा नाता तोड़ा है कि वो सब कुछ हमेशा के लिए खो। Not with a bang but a whimper, और संसार किसी विस्फोट के साथ ख़त्म नहीं होता, लेकिन ऐसे ही धीरे से सॉफ्टली एक एक रुदन या क्राई के साथ ख़त्म हो जाता है। और इस तरह से हमारी पोएम ख़त्म हो जाती है। Thank you.